असलाम अलेकूम हाई प्रेंस इससे बनाने के लिए मैंने वर्दमान की बेबी बूल ली है और मैं इसे चार नंबर के कुरेश्य हुख से बनाऊंगी तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम इसमें गाष लगाएंगे अब हम इसमें चैन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आथ, नव, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चाउदा, पंदरा, सोला, ततरा, अठरा इसमें हमें आठरा चैन बनाने हैं अब डबल कुरेशिया बनाएंगे सारे चैन में इस तरह से फंदे बनाएंगे इस तरह से हमें यहां से पूरे चैन में फंदे बनाने हैं देखे फ्रेंस में इस सारे चैन में अठरा फंदे बना लिये हैं अब यह लाश्ट की चैन है हमें इसी में और फंदे बनाने हैं देखे इस तरह से इसमें हूँ डाल कर इसी चैन में हम फंदे बनाएंगे लाश्ट वाली में एक दो इस तहागे को हम इसे बीच में कर देंगे तीन अब इसके इस साइट वाले में यहां पर हुग डालेंगे और यहां पर यह फंदा बनाएंगे फिर इसी में एक और फंदा बनाएंगे इस धागे को बीच में कर देंगे हम दागा उसी में छुप जाएगा देखे इस तरह से हमें यहां पर राउंड शेप करना है देखे इस तरह से गोल हो गया है अब हम यहां से यहां तक हर फंदे के ऊपर एक एक फंदा बनाते हुए यहां से यहां तक बना लेंगे यहां से यहां तक बनाने के बाद अब हम यहां पर फंदे बढ़ाएंगे देखे हम यहां पर इसी फंदे में और फंदे बनाएंगे एक यहां बनाएंगे एक फंदा फिर इसी में हम एक और फंदा बना लेंगे जिस तरह से यहां पर फंदे बढ़ाएंगे इस तरह से यहां भी फंदे बढ़ाएंगे इसमें हम तीन फंदा बनाएंगे देखे इस तरह से हम यहां पर इसे गोल बनाना है जिस तरह से हमने यहां पर बनाया है हमें यहां पर फंदे बढ़ाते रहने हैं वन्ना इसमें सिकुड़न आ जाएगी हमें इस चीज का ध्यान देना है कि यहां पर बहुत जादा फंदे न बढ़ाएंगे नहीं तो इसमें चुन्नट पर आ सकती है इसलिए इसके हिसास से फंदे बढ़ाएंगे जितने में यह अच्छे से बन जाए अब हम यहां पर एक एक फंदे बनाते हुए यहां से यहां तक बना लेंगे और फिर हम यहां पर फंदे बढ़ाएंगे यहां तक बनाने के बाद अब हम इसमें फंदे बढ़ाएंगे एक फंदे में हमें दो फंदा बनाना है इस तरह से इसमें भी हम दो फंदा बनाएंगे इस तरह से हम यहां से यहां तक दो दो फंदे बनाते हुए इसे इस तरह से गोल कर लेंगे देखिए हमें कहीं पर तीन फंदे की ज़रुत पड़ती है तो हम सारे फंदो में हम दो फंदा बनाते हैं और कहीं हमें लगता है कि कम है तो हम आपे तीन फंदा बना देते हैं इस तरह से यह गोल बन गया है और इसमें सिक्रन भी नहीं आई है इस तरह से हम फंदे बढ़ाते रहेंगे तो इसमें सिक्रन नहीं आएगी अब हम यहां से यहां तक फंदे के उपर एक एक फंदा बनाएंगे और फिर हम यहां पर फंदे बढ़ाएंगे देखिए यहां से यहां तक बनाने के बार अब हम यहां पर फंदे बढ़ाएंगे हर फंदे में हम दो फंदा बनाएंगे अगर कहीं पर हमें कम लगता है तो हम वहां पर तीन फंदा बनाएंगे इस तरह से हम इसे तयार कर लेते हैं इतना बड़ा हमें यह चाहिए इतना बड़ा हमें इसे बना कर तयार कर लेते हैं देखे फ्रेस मुझे जिस साइज का चाहिए था मैंने उस साइज का इसे बना लिया है मैं इसे एक साल की बेबी के लिए बना रही हूँ इसकी साइज पूरी हो गई है अब मैं इसके फंदे यहां पर बन कर दूँगी आप जिस साइज का बनाना चाहती है जिस साइज की बेबी के लिए आप बना लिजे उसके बार आप यहाँ पर फंदे इसके बंद कर दीजे अब हम इसके छोटे छोटे फंदे बनाएंगे इस तरह से फंदों को थोड़ा सा छोटा कर लिजे इसमें हम दो फंदे बनाएंगे इसमें भी हम दो फंदे बनाएंगे देखें इसमें हम सारे फंदों को एक साथ उतार लेंगे इस तरह से इसे भी हम एक साथ उतार लेंगे सारे फंदे यहाँ पर हम सिंगल कुरेशिया बनाएंगे और यहाँ पर इस तरह से फंदे बन कर देंगे यह देखें इस तरह से इसके फंदे बन हो गए इस तरह से बनाने के बाद अब हम इसके उपर का हिस्सा बनाएंगे हमें डबल प्रोश्या के फंदे बनाने हैं अब हमें यहाँ पर फंदे नहीं बढ़ाने हैं बेगर फंदे बढ़ाए हुए हमें यहाँ से पूरी लाइन कंप्लीट करनी हैं हमें अब यहां भी फंदे नहीं बढ़ाने हैं सारे फंदों में अब एक फंदा बनाईए फंदे नहीं बढ़ाना है अब मेरी यह लाइन पूरी हो गई है अब मैं इसे यहां पर जॉइन कर देती हूं इस साइट में हम इसे जॉइन कर देंगे ऐसे और इसे इस पंदे में से इसे निकाल देगे देखे फ्रेंस जब हम इसमें फंदे नहीं बढ़ाते हैं तो यह इस तरह से बन जाता है अब हम इसकी दूसरी लाइन बनाएंगे दूसरी लाइन बनाने के लिए दागा इस तरह से लपेती है और हुक को इस पंदे के बीच में से डाल कर इस साइट निकाल दीजिए और धागा लपेत कर इस तरह इस निकाल दीजिए और इसे डबल कुरेशिय बना दीजिए और फिर दागा लपेती है देखिया अब हम पीछे के साइट से भूग डालेंगे इधर से डालेंगे और पंदे के उपर से इस साइट निकाल देंगे ऐसे और धागा लपेतेंगे इस तरह से डबल कुरेशिय बना देंगे फिर धागा लपेतेंगे फिर हम इधर से भूग डालेंगे और यहां पर फंदा बना देंगे फिर धागा लपेतेंगे फिर हम पीछे के साइट से यह पीछे के साइट से हुक इस तरह से डालेंगे इस तरह से फंदे को उठा लीजे देखिए इस साइट से इस तरह से रहेगा इसमें से हम ऐसे फंदा बनाएंगे फिर धागा लपेतेंगे इसमें कुरेश्य डालिए और एक फंदा बना लीजे फिर धागा लपेतेंगे पीछे से इस तरह से कुरेश्य डालिए और इसमें एक फंदा ऐसे बना लीजे इस तरह से हमें सारे फंदों में इस तरह के फंदे बनाने हैं फिर पीछे के साइट से कुरेश्य डालिए और इसमें एक फंदा बना लीजे देखे इस तरह से इसकी यह डिजाइन बन जाएगी इस तरह से हमें पूरी लाइन कंप्लीट करनी है एक बार हम पीछे से कुरेश्य डाल कर फंदा बनाएंगे इस तरह से और एक बार आगे से कुरेश्य डाल कर इस तरह से फंदा बनाएंगे इस तरह से पूरी लाइन कंप्लीट कर लेते हैं देखे फ्रेंस मैंने यह डिजाइन वाली लाइन कंप्लीट कर ली है अब मैं इसे यहाँ पे जोइन कर देती हूँ अब हम इसकी दूसरी लाइन बनाएंगे हम पहली लाइन की तरह ही दूसरी लाइन भी बनाएंगे इसे हम पीछे से लेंगे देखे जिस फंदे को हमने आगे से बुला है उस फंदे को हम इस तरह से आगे से ही बुलेंगे देखे यह पीछे का फंदा है तो इसे हम पीछे से ही बनाएंगे इस तरह से हमें यह वाली लाइन पूरी करनी है देखे जब हम इसी फंदे के ओपर यह वाला बनाएंगे तो यह इस तरह से बनेगा देखे फ्रेंज हमें इस तरह से यह वाली लाइन भी पूरी यहां से यहां तक कंप्लीट कर लेनी है यह देखे फ्रेंज मेरी दूसरी लाइन भी कंप्लीट हो गई है अब हम इस फंदे को यहां पर जॉइन कर देंगे यहां पर एक जिसका ध्यान दिजेगा हमारा लाश्ट का फंदा हम पीछे से इस फंदे को बनाते हैं हमारा लाश्ट का फंदा पीछे से बना हुआ होना चाहिए क्योंकि हमारा ये starting का फंदा आगे से बना हुआ है इस दिजाइन में देखिए ये पीछे से बना हुआ फंदा है और ये आगे से बना हुआ है ये पीछे से देखिए ये वाला आगे से फंदा बना हुआ है इसलिए हमारे ये last का फंदा पीछे से बना हुआ होना चाहिए देखिए यह इस तरह से बन गया है अब हम धागे को यहाँ पर गट कर देंगे देखिए इस तरह से देखिए फ्रेंस अब हमें जूते का यह वाला पार्ट बनाना है इसे बनाने के लिए हम सिर्फ पीछे के फंदे में ही बुनाई करेंगे हमें आगे का फंदा नहीं बुनना है तो इस तरह से यह चैन वाली डिजाइन बन जाएगी तो चली देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं प्रेंस सबसे पहले हमें फंदों को दो पार्ट में बाटना है देखिए यहां पे पूरे 70 फंदे हैं इसमें इस साइट हम 37 फंदे रखेंगे और इस साइट 33 फंदे रखेंगे इस तरह से इसमें निशान लगा लिजिए लिए आप यहां पे सेफटी पिल लगा लिजिए इस तरह से हमें यह 37 फंदे वाला पार्ट इसे बुनना है और हम इसे नई बुनेंगे अभी अभी हम पहले इसे बुनेंगे इसे बनाने के लिए हम यहां पे उन जॉइन करेंगे तो सबसे पहले हम गाड बना लेते हैं और इसे हम निकाल देंगे देखिए हमें यह पीछे वाला पंदा इसी में हमें पंदे बनाने हैं इसमें पहले यहां पे हम इसे जॉइन कर लेते हैं अब हम इसमें धागा लपेटेंगे धागा हमें यहां पे दो मर्दवा लपेटना है इस तरह से और इस फंदे में हमें फंदा बनाना है देखिए इस फंदे को इस तरह से बनाएंगे फिर हम दो मर्दवा धागा लपेटेंगे और यह पीछे वाला फंदा इसमें हम इस तरह से बनाएंगे इस तरह से बनाएंगे और इस तरह से बनाएंगे और हमें यह दोनों फंदे इस पर दहने देने हैं फिर दो मट्रो धागा लपेटेंगे फिर पीछे वाला फंदा बनाएंगे इस तरह से हमें यहां से सेफटी पीन तक फंदे बनाने हैं देखिए यह वाले फंदे इसी पर रहने देने हैं अभी दो पर धागा लपेटेंगे और पीछे वाले फंदे में इस तरह से फंदे बनाएंगे हमने यहां से शुरू किया है बनाना और इस तरह से बनाते हुए हम यहां तक बनाएंगे हम सेफ्टी पीन के पास आ गए हैं अब हम इसे निकाल देंगे और यह लाश्ट का फंदा इसे भी हम बना लेंगे। देखिए इस तरह से देखिए यहां पर उन्नीस फंदे यहां पर हैं। अब हम इन फंदों को बंद करेंगे। देखिए इस तरह से दागा लपेटिए और सारे फंदों में से इस तरह से ऐसे निकाल देजिए। इस तरह से इसे इस तरह से बंद कर दिए। देखिए यह बन गया है। इस तरह से अब हम इसका यह वाला पार्ट बुलेंगे। देखिए फ्रेंस अब हम यहां बीच में से इसकी बुनाई शुरू करेंगे। इस तरह से बुनते हुए हम इस साइट आ जाएंगे। हम यहां से बुनते हुए इस तरह से यहां तक बुनेंगे। हम पहला फंदा यहां पर बना लेंगे। दबल कुरोशे की फंदे बनाने हैं अब हमें यहां पर। एक फंदा और यहां पर एक फंदा बना लिजिए। दो फंदा तीन चार पांच और एक फंदा हम यहां पर बनाएंगे। इस तरह से और आप हम यहां पर हर फंदे के ऊपर एक फंदा बनाएंगे। हम यहां पर कुरेशे डालेंगे। हमें अब यहां पर इस डिजाइन वाले फंदे नहीं बना रहे हैं। यहां पर कुरेशे डालें। इस तरह से सारे फंदे के ऊपर हम एक फंदा बनाते हुए। यहां तक इसकी बुनाई पूरी करेंगे। कि देखिया हम इस धागे को इस तरह से बीच में कर देंगे चुपा देंगे बीच में इस तरह से देखिये यह लायन मैंने पूरी कर ली है। कि मैं यहां पर इस साइट में आ गई हूँ। हम यहां पर एक फंदा बनाएंगे। जिस तरह से हमने यहां पर बनाया था उस तरह से हम इस साइट भी बनाएंगे। जिस तरह से हमने इस साइट में इतनी दूर में रखे हैं। इतने ही फंदे हमें इस साइट में इतनी दूर में रखने हैं। देखिए हमने यहां बीच में से यहां तक छे फंदे बनाये थे। मैंने यहां पर देखिए पांच फंदे बना लिये हैं। हम बीच वाले फंदे में अभी से जॉइन कर देंगे। इस तरह से सिंगल कुरोशिया इसमें जॉइन कर देगे। ऐसे। देखिए इस तरह से यह। देखिए फ्रेंस। 45 फंदे मेरे इस साइट में बने हैं। जो हमने यह डवर कुरोशिया बनाया है। 45 फंदे पुरे हुए हैं। अब हम इसमें चैन बनाएंगे। देखिए तीन चैन बनाएंगे। तीन और अब हम यहां पे इसे दो फंदे छोड़कर यहां पे सिंगल कुरोशिया बनाएंगे। इस तरह से। फिर तीन चैन बनाएंगे। फिर यह दो फंदे को छोड़कर इस फंदे में हम सिंगल कुरोशिया बनाएंगे। फिर तीन चैन बनाएंगे फिर दो फंदों को छोड़कर इसमें सिंगल कुरेशे बनाएंगे इस तरह से ये वाली लाइन हमें कम्प्लीट करनी है देखिए यहां पर लास्ट में तीन चैन बनाएंगे और यहां बीच में हमें इसे जोइन करना है यह इस तरह से और हम इस चैन में इस तरह से फंदा एक फंदा इससे बना लेंगे अब हम इस चैन में तीन डबल कुरेशे की फंदे बनाएंगे इस तरह से एक दो तीन अब इस चैन में हम डबल कुरेशे की फंदे बनाएंगे एक दो तीन इस तरह से हमें सारे चैन में तीन तीन फंदे बनाने हैं इस तरह से सारे चैन में हम तीन तीन फंदे बना लेंगे ये लाइन हमें इसी तरह से पूरी करनी है यहां से पूरा यहां तक मैं इसे पूरा बना लेती हूँ देखिए इस लाइन की लास्ट में चैन में हम तीन फंदे बना लेते हैं इसमें भी दो तीन अब हम इसे यहां पर जोइन कर देंगे इस तरह से देखिए यहां पर इसे जोइन करने के बाद हम फिर से इसमें तीन चैन बनाएंगे तीन और हम यहां पर देखिए यहां पर हुग टालेंगे और इसे सिंगल कुरेशिया बनाएंगे इस तरह से फिर तीन चैन बनाएंगे फिर यहां पर हुग डालेंगे और इसे सिंगल कुरेशिया बना लेंगे इस तरह से हमें यह पूरी लाइन कम्प्लीट करनी है मैं यह लाइन बना लेती हूँ देखे फ्रेंस मैंने ये पूरी लाइन बना ली है यहां लास्ट में हम यहां पर जोड देंगे फंदे को तीन अब हम यहां पर इसे जोइन करेंगे अब हम इसमें तीन फंदे बनाएंगे जिस तरह से हमने ये वाली लाइन बनाई थी उसी तरह से हमें ये वाली लाइन भी बनानी है ये तीन अब इस चैन में तीन फंदे बनाएंगे इस चैन में तीन फंदे बनाएंगे इस तरह से हम ये वाली लाइन कम्पलीट कर लेते हैं देखे फ्रेंस मेरी ये लाइन कम्पलीट हो गई है हम यहाँ पर फंदों को जोड देती हूँ अब हम फिर से तीन चैन बनाएंगे और हम इसमें कुरेशिय डालकर एक सिंगल कुरेशिय बनाएंगे देखे इसमें इस तरह से फिंगल कुरेशिय बना लेंगे और फिर से तीन चैन बनाएंगे और यहाँ कुरेशिय डालकर सिंगल कुरेशिय बना लेंगे तीन चैन बनाएंगे हमें ये वाली लाइन इसी तरह से पूरी करनी है तीन चैन बनाएंगे यहाँ पर सिंगल कुरेशिय बनाएंगे मैं ये वाली लाइन बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ देखे फ्रेंस मेरी लाइन कंप्लीट हो गई है तीन चैन बनाएंगे और यहाँ पर इसे जॉइन कर देंगे लेखे इस तरह से ये बनकर तयार हो गया है अब धागा कट कर देते हैं अब हम इसमें यलो कलर का उन लगाएंगे इससे हम बुट्टी बनाएंगे इसकी देखे बुट्टी वाले डिजाइन किस तरह से बनाते हैं कि यहां पर कुरेश्य डालिए देखे यहां दोनों जाली के बीच में दोनों जाली के बीच में यहां पर अब हम तीन चैन बनाएंगे एर दो तीन अब हम इसी में बंदे बनाएंगे बुट्टी के एर इससे इसी तरह से रहने दिजिए दो तीन इस तरह से तीन फंदे इसमें बनाएंगे और अब सारे फंदो को इस तरह से उटा देंगे इस सिंगल कुरेशिय बनाएंगे अब हम यहां पर कुरेशिय डालेंगे और यहां पर हम इस सिंगल कुरेशिय बनाएंगे तरह से तीन चैन बनाएंगे एक तीन बुट्टी के फंदे बना लिये हैं इस तरह से अब यहां परी से हम सिंगल कुरेश्य बना लेंगे देखिए इस तरह से बुट्टी बन जाएगी इस तरह से हमें सब तरब बनाना है तेन चैन बनाएंगे और तीन बुट्टी के फंदे बनाएंगे अब सारे फंदो को इस तरह से उतार देंगे यहां पर कुरेश्य डालेंगे देखिए जाली के यहां पर हमें डालना है और इसे हम सिंगल कुरेश्य बना लेंगे ए, दो, दीन ए, दो, दीन ए, दो, दीन झाल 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 दागा इसे बीच में करते रहिए दागा इसके अंदर चला जाएगा इस तरह से देखे फ्रेंस इस तरह से हम ये वाली लाइन बना करके कम्प्लीट कर लेते हैं देखे फ्रेंस मेरी ये लाइन कम्प्लीट हो गई है अब इसे यहाँ पर जोइन कर देते हैं अब इसे यहाँ पर जोइन कर देते हैं अब दागा कट कर देंगे इस तरह से हम इसका दूसरा जोड़ा भी बना लेते हैं देखे फ्रेंस मैंने दोनों जोटे बना लिये हैं अब हम इसकी डोरी बनाएंगे डोरी बनाने के लिए मैंने नव नंबर का कुरेशा लिया है और मैं इतना बड़ा दागा छोड़ कर यहाँ से डोरी बनाओंगी यहाँ पर हम गाठ लगा लेंगे और हम यहाँ पर नब्बे चैन बनाएंगे यहीं 20 इंज की डोरी हमें बनानी है इस तरह से हम नब्बे चैन यहाँ पर बना लेते हैं नब्बे चैन बनाने के बाद हम इतना बड़ा दागा छोड़ देंगे और यहाँ से हम दागा कर कर देंगे अब इसे इस तरह से खिश दीजिए देखे फ्रेंस इस धागे में हम ये लट्टू लगाएंगे इसकी मैंने एक वीडियो बनाई है उसकी लिंक आपको डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगी आप वहाँ से देख सकते हैं इसे हम यहाँ पे किस तरह से लगाएंगे तो मैं इसे यहाँ पे लगा देती हूँ कर दोरी को जूते में लगाएंगे कि अब यहाँ आप लगाएंगे जूते में डोरी लगाने के बार हम इसमें दूसरा लट्टू भी लगा देंगे इसी तरह से हम दूसरा जूता भी बना करके तयार कर लेंगे देखे फ्रेंस दोनों जूते बनाने के बार मैं यहां पर इस तरह का छोटा सा फ्लावर बना के लगाऊंगे इसकी मैंने एक वीडियो बनाई है इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आप वहां पर क्लिक करके देख सकते हैं कि मैंने इसे कैसे बनाया है इस तरह से दोनों जूते पर इस तरह से फ्लावर लगा दिजिए यह बहुत ही खुबसूरत लग रहे हैं आप चाहें तो इस तरह का रीबिन का भी फ्लावर बना करके इस पर लगा सकते हैं या आपकी अपनी पसंद पे हैं कि आप इस पर क्या लगाना चाहती हैं या आप चाहें तो इस तरह से सिर्फ रीबिन ही लगा दिजिए फिर भी यह खुबसूरत लगेंगे देखें इस तरह से तो फ्रेंस आपको ये वीडियो कैसे लगी प्लीज मुझे जरूर बताएं और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू स्ब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल कारताग्य।